हेलो गाइस, तो कैसे हो आप? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं dhani application के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी जो है dhani application को यूज़ करना चाहते हैं और दोस्तों आप जो है उसमें अपना account banana chahte हैं लेकिन आपको नहीं पता है कि किस तरह से dhani app में जो है account बनाया जाता है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप जो है dhani application में अपना account बना सकते हो। तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा। और दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो साथ में बेल आइकन वाला बटन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपको रोजाना इसी तरह की काम की इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम गंवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको जो है पहले dhani application को डाउनलोड कर लेना है। इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, इस एप्लीकेशन को आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे ही दोस्तों आप यहां पे dhani application को डाउनलोड कर लेते हैं तो यहां पर आपको dhani application को ओपन करना है। तो जैसे ही दोस्तों आप इसको ओपन करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का पेज यहाँ पे इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको पहला ऑप्शन देखने को मिल जाता है, देख सकते हैं यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने का। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, जिस भी मोबाइल नंबर से आप यहाँ पे account banana chahte हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर जो है अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। मोबाइल नंबर डाल के आपको यहाँ पे जो है नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है सेट योर चार डिजिट पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर जो है अपना पासवर्ड बना लेना है, जो भी आप यहाँ पे पासवर्ड अपना रखना चाहते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पर जो है अपना पासवर्ड बना लेना है। तो चलिए मैं अपना यहाँ पे पासवर्ड बना लेता हूँ। इसके बाद में आपको यहाँ पे एरो का निशान मिलता है, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर जो है आपके सामने इस प्रकार का पेज डिस्प्ले हो जाता है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है प्लीज़ इंटर योर नेम का। तो यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है। इसके बाद में आपको यहाँ पे सेलेक्ट डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिलता है। तो आपको यहाँ पे चार ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ से आपको अपना एक डॉक्यूमेंट से वेरीफाई करना होता है, मतलब कि आपको जो है उसमें इसका नंबर डालना पड़ता है अपने डॉक्यूमेंट का। इसमें आप दोस्तों आपको चार ऑप्शन मिल जाते हैं, चाहे अपना PAN card, passport, voter identity card, driving licence. अगर आप इन चारों में से कोई भी यहाँ पर नंबर डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पे पैन कार्ड को जो है यूज़ कर लेता हूँ। और फिर इसके बाद में आपको यहाँ पे अपना पैन कार्ड नंबर डाल देना है। तो चलिए मैं अपना यहाँ पे पैन कार्ड नंबर डाल देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने अपना पैन कार्ड नंबर और यहाँ पे नाम जो है डाल दिया। इसके बाद में आपको यहाँ पे फिर से ही एरो का निशान मिल जाता है, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही दोस्तों आप इस एरो वाले निशान पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर दोस्तों आपके नंबर पे एक रीडिंग ओटीपी कोड जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपका ओटीपी कोड जो है अपने आप यहाँ पे आ जाता है, ये वेरीफाई हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है register टच आईडी का। अगर आप यहाँ पे अपनी बायोमेट्रिक यहाँ पे स्कैन करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे register पे क्लिक कर देना है। अगर यहाँ पे आपके पास नहीं है तो आपको यहाँ पे स्किप दिस स्टेप पे क्लिक कर देना है। तो जैसे दोस्तों आप यहाँ पे स्किप दिस स्टेप पे क्लिक करते हो तो दोस्तों आपके सामने कुछ यहाँ पे इस प्रकार का पेज डिस्प्ले हो जाता है।
Dhani One Freedom Card. One card.
अब यहाँ पर भी आपको जो है स्किप कर देना है। तो जैसे दोस्तों आप यहाँ पे स्किप करते हो तो यहाँ पर दोस्तों मेरा account जो है यहाँ पे बन चुका है, मतलब कि मैं यहाँ पर register हो चुका हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है क्या करना है, ऊपर आपको एक प्रोफाइल का ऑप्शन मिलता है। तो सिंपली आपको इस प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर दोस्तों आप जो है अगर आप अपनी प्रोफाइल को यहाँ पे मतलब कि अपना फ़ोटो लगाना चाहते हो, जैसे कि आप यहाँ पे एडिट करना चाहते हो, तो आपको यहाँ पे अपनी प्रोफाइल के ऊपर डिटेल का ऑप्शन मिलता है। आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हो तो दोस्तों मेरा यहाँ पे जो है कम्प्लीटली यहाँ पे account बन चुका है। अगर दोस्तों यहाँ पर जो है आप यहाँ पे पैसे कमाना चाहते हो और दोस्तों अगले की जो है जितनी भी वीडियो है जो भी इसमें होता है मैं आपको अगली वीडियो में बता दूंगा कि कैसे आप जो है इसको रेफ़र करके पैसे कमा सकते हैं, कैसे इसमें आप जो है किसी डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं, आप इसमें जो है लोन ले सकते हैं। सारी जानकारी आपको अगली वीडियो में देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।